जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज की रेसिपी में हम बनाएँगे हरा भरा कबाब। टेस्ट में एकदम अलग लगेगा और एकदम मुँह में घुल जाएगा। यूँ तो हरा भरा कबाब आपने कई टाइप में खाए होंगे, होटल, रेस्टोरेंट, ढाबा और घर में भी बनाकर खाए होंगे। कुछ वेजिटेबल के साथ और कुछ खास ट्रिक के साथ बनाएँगे कि हमारा हरा भरा कबाब बिना कलर के ही अच्छे से बनकर तैयार हो। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम लेंगे 200 ग्राम पालक। पालक को हम एकदम अच्छे तरह से कट करके धो लिए हैं। दो तीन पानी से इसे साफ से धोएँगे और मोटा वाला डंडी हटा देंगे और सिर्फ पत्ता लेंगे। और साथ में मैं ली हूँ 250 ग्राम फ्रेश हरा मटर। आप चाहे तो फ्रोज़न मटर से भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम पालक और मटर को ब्लांच कर लेंगे। तो हम पानी खोलने के लिए बैठा दिए हैं। हम मटर भी डाल लिए और साथ में पालक डालकर एक मिनट तक उबाल लेंगे। और जब हम पानी उबालने के लिए बैठाए थे तो उसमें हम आधा चम्मच नमक डाल दिए थे। और नमक डालकर फिर हम इसमें डाले हैं पालक और मटर को। हरा भरा कबाब के लिए पालक और मटर को हमें ब्लांच करना ज़रूरी है, तभी जाकर हमारा हरा भरा कबाब में होटल और रेस्टोरेंट वाला टेस्ट आएगा। तो इस तरह से हम एक मिनट तक इसे अच्छे तरह से उबाल लेंगे। एक मिनट से ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएँगे और फिर हम गैस को ऑफ करके इसे हम फटाफट से ठंडे पानी में डालेंगे। तो हम एक बर्तन में ठंडे पानी ले लिए हैं और फिर हम इसमें पालक और मटर को पानी से ड्रेन करते हुए, गर्म पानी से और निकालते हुए और ठंडे पानी में डाल लेंगे, ताकि हमारे पालक और मटर का कलर जो है चेंज ना हो, एकदम हरा हरा रहे। तो इस तरह से हम ठंडे पानी में डाल लिए हैं और एक मिनट छोड़ दिए थे। एक मिनट बाद फिर हम इसे छन्नी में डालकर इसका पानी सारा हम ड्रेन कर लेंगे। जब एक मिनट बाद ये पानी इसका अच्छा से ड्रेन हो जाए तो फिर हम इसे मिक्सी जार में डाल लेंगे। और मिक्सी जार में डालने से पहले हम इसे हाथ से इसका सारा पानी को एकदम अच्छे तरीके से निचोड़ लेंगे। आप चाहे तो कपड़े में डाल के, कॉटन के कपड़े में डालकर भी इसका पानी निचोड़ सकते हैं। और हम इसे हाथ से ही इसे दबा दबा कर एकदम से अच्छे से इसका पानी जो है निकाल लेंगे, ताकि हमारा कबाब जो बने उसमें पानी ना रहे। तो जितना दम हो उतना लगा के इसका हम पानी निकाल ले रहे हैं, ताकि इसमें थोड़ा सा भी पानी ना रहे। और इसी तरह से हाथ से दबाते हुए सारे पालक और मटर को हम मिक्सी जार में डाल लेंगे। बहुत ही फटाफट से बनकर ये तैयार होता है और बहुत ही टेस्टी बनकर ये तैयार होता है। ये देखिए इतना पानी निकला है हमारे पालक और मटर से। और फिर हम अच्छे से पानी जब निकाल लिए हैं मिक्सी जार में डालकर इसे हम हल्का सा दरदरा पीस लेंगे। एकदम से महीन फाइन पेस्ट नहीं बनाएँगे, इसे दरदरा ही थोड़ा रखेंगे। ये देखिए हम इसे दरदरा पीस लिए हैं। देखिए ये एकदम सूखा सूखा पानी निकाल देने के बाद ये हो गया है और अच्छे से पीस भी गया है। तो ध्यान रखिएगा कि इसे महीन नहीं पीसना है, दरदरा ही पीसना है, ताकि हमारा जो कबाब बने एकदम टेस्टी बने और बनने में दिक्कत ना आए। तो इस तरह से हम इसे एक बर्तन में निकाल लिए हैं मिक्सी जार से। अब फटाफट से हम इसे एक पैन में तेल डालेंगे। तेल हम दो चम्मच डाले हैं और दो चम्मच डालने के बाद हम इसमें दो पिंच हींग भी डाल लिए हैं और साथ में हम आधा चम्मच जीरा डाल लिए हैं।
जीरा को हम आठ सेकेंड के लिए चटकने देने देंगे। जब हल्का सा कलर चेंज हो तो हम उसमें डालेंगे एक बड़े चम्मच से कूटा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट। हम इसे पीसे नहीं है, हल्का दरदरा कूट कर तैयार कर लिए हैं अदरक लहसुन को। आप चाहे तो बारीक चॉप करके भी अदरक लहसुन को डाल सकते हैं। और साथ में हम चार से पाँच हरी मिर्च डाल लिए हैं। और फिर हम डाल लेंगे इसमें पालक और मटर को दरदरा जो मैं पीस के तैयार की थी उसे डाल ले रही हूँ। और डालकर हम इसे अच्छी तरह से भून कर तैयार कर लेंगे ताकि इसमें का जो पानी है वो अच्छी तरह से सूख जाए, पालक और मटर का पानी। तो इस तरह से हम इसे चलाते हुए इसका पानी को सुखा लेंगे। और साथ में हम डाल ले रहे हैं नमक। नमक डालकर हम इसे एक मिनट तक और चलाएँगे ताकि पालक और मटर नमक डालने के बाद भी पानी छोड़ता है तो जो भी पानी छोड़े तो सूख जाए। तो इसलिए हम और इसे एक मिनट तक नमक डालने के बाद भी सुखा लेंगे ताकि हमारा कबाब जब बने तो उसमें थोड़ा सा भी पानी ना रहे और बनने में कोई दिक्कत ना आए। तो इस तरह से हम एक मिनट तक इसे चला के और सुखा लिए हैं, अच्छे से भून कर तैयार कर लिए हैं। और एकदम से हमारा पालक और मटर में पानी सूख गया है और अच्छे तरीके से तैयार हो गया है भून कर। तो फिर हम इसे गैस को ऑफ़ कर दिए हैं और इसे हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। और थोड़ा बहुत कलछी में लग गया है, उसे भी मैं निकाल ले रही हूँ ताकि हमारा पालक और मटर अच्छे से निकल के आ जाए कटोरे में। और इस तरह से हम ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे एक मिनट तक। वैसे भी ठंड का मौसम है, एक मिनट भी नहीं लगेगा इसे ठंडा होने में। और फिर हम इसमें डाल ले रहे हैं बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया। और साथ में मैं डाल ले रही हूँ दो मीडियम साइज़ का आलू, उबला हुआ आलू है, मैं इसे अच्छे से ग्रेट कर ली थी और फिर मैं डाल ले रही हूँ। इसे ग्रेट करके ही डालें, मैश करके नहीं डालें, नहीं तो एक भी आलू का टुकड़ा अगर रह जाएगा तो हमारा कबाब जो है अच्छा नहीं बनेगा। और साथ में हम डाल ले रहे हैं एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और साथ में हम डालेंगे आधी चम्मच दरदरा कुटी हुई काली मिर्च और साथ में हम आधी चम्मच चाट मसाला डाल देंगे। चाट मसाला का अगर पैकेट है तो उसे आधा चम्मच डालें, हम अंदाज से आधा चम्मच डाल दिए हैं। और फिर हम एक चम्मच डाले हैं कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हम अच्छे से मसल लिए हैं, फिर डाले हैं। और फिर हम डालेंगे चार चम्मच बेसन और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। और सारे सामग्री डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो एक चम्मच अरारोट भी इसमें डाल सकते हैं और फिर हम इसे हाथ से ही अच्छे से मिक्स करेंगे, चम्मच से ये नहीं हो पाएगा तो इसे हम हाथ से मिक्स करेंगे। और एकदम से आलू और पालक, मटर सबको एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक मिनट तक इसे हम अच्छे से मिक्स करते हैं ताकि हमारे कबाब में जो है टेस्ट एकदम अच्छे से आए और हम इसे हाथ से ही अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं।
ये देखिए हमारा मिक्स होके तैयार हो गया है। अब हम फटाफट से कबाब को बना लेंगे। साथ में मैं ली हूँ आधी कटोरी काजू। काजू को मैं दो टुकड़ों में कर ली हूँ और साथ में हम दो चम्मच तेल ले लिए हैं। तेल हम हाथ में लगाएँगे ताकि जब हम कबाब बनाएँ तो हमारे हाथ में जो चिपके नहीं। तो इस तरह से हम हाथ में, दोनों हाथ में तेल लगा लेंगे और फिर हम एक एक करके कबाब को बनाएँगे। हम नींबू साइज़ का लिए हैं, आप चाहे तो थोड़ा बड़ा छोटा कर सकते हैं। मिनी कबाब भी होता है। तो इस तरह से आप अपने साइज़ का कबाब बनाएँ और इस तरह से हम नींबू के आकार में लेकर इसे हम एक शेप में बना लेंगे, टिक्की जैसा। और इस तरह से हम अच्छे से बना लेंगे गोल सा और ऊपर से हम एक काजू को चिपका देंगे। और ये देखिए थोड़ा शेप में अच्छे से दे देंगे और इस तरह से गोल एकदम चिपटा बना के तैयार कर लेंगे। और एक एक कबाब को हम इसी तरह से बनाएँगे। कितना सुंदर से हमारा कबाब बनकर तैयार हो रहा है ना। तो इस तरह से हम एक एक करके कबाब को बना लेंगे और उतना ही टेस्टी बनकर ये रेडी होता है। तो सर्दियों में इसे हम अक्सर बना के खाते हैं। होटल, रेस्टोरेंट कभी भी जाए बिना इसके स्टार्टर हम लोग का स्टार्ट ही नहीं होता है। तो इस तरह से हम एक एक कबाब को, दूसरा भी कबाब आपको बना के दिखा दे रहे हैं। एकदम अच्छे शेप में आप बनाइए और इसे ऊपर से काजू लगा दीजिए ताकि ये एकदम बढ़िया दिखे। और इस तरह से हम एक एक करके सारे कबाब को बना लेंगे। और ये देखिए हमारा कबाब कितने सुंदर से बनकर तैयार हुआ है और हम सारे कबाब को बना लिए हैं। ये देखिए कितना परफेक्ट तरीके से हमारा कबाब बनकर तैयार हुआ है। अब हम इसे फटाफट से फ्राई कर लेंगे। तो हम यहाँ पे कढ़ाई में तेल रख डाल दिए हैं और गर्म होने के लिए छोड़ दिए थे। और जब हमारा तेल गर्म हो जाए तो फिर हम आंच को थोड़ा मीडियम हाई फ्लेम पे रखेंगे और फिर हम एक एक कबाब को डालेंगे। आपके कढ़ाई या पैन में जितना है उतना ही डालिए। हमारे कढ़ाई में छः ठो आया है तो मैं छः पीस इसमें डाल दी हूँ। और डालने के बाद हम एकदम से इसे नहीं चलाएँगे, एक मिनट तक इसे छोड़ देंगे मीडियम आंच पे ताकि हमारा कबाब जो है एकदम अच्छे तरह से पक जाए। तो इस तरह से एक मिनट बाद हम इसे एक एक करके पलट लेंगे। साइड साइड से हम कबाब को उलट पलट के इसे सेकेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे पका रहे हैं ताकि हमारा कबाब जो है एकदम अच्छे तरह से पककर तैयार हो। तो एक साइड से हमारा कबाब जो है अच्छे तरह से पक चुका है, दूसरे साइड भी हम इसे पका ले रहे हैं। तो इस तरह से अलटते पलटते हम कबाब को पकाएँगे एकदम अच्छे तरह से। जब ये पक जाए फिर हम इसे कढ़ाई से निकालेंगे। ये देखिए हमारा कबाब का कलर कितना अच्छा आया है और एकदम परफेक्ट तरीके से ये पककर तैयार हो रहा है। हमें अभी इसे और एक मिनट तक पकाना है और एकदम परफेक्ट तरीके से हमारा जब कबाब पक जाए तो फिर हम इसे तेल को ड्रेन करते हुए निकाल लेंगे। देखिए हमारा कबाब जो है अच्छे तरह से पककर तैयार हो गया है। तो हम इसे एक एक करके कढ़ाई से निकाल ले रहे हैं और इसी तरह हम एक एक करके सारे कबाब को डाल लेंगे कढ़ाई में फिर और सारे कबाब को हम तल लेंगे।
ये देखिए, मीडियम आँच करके फिर मैं दूसरी बार भी कबाब को डाल ले रही हूँ। आप इस तरह से अपने घर में ट्राई कीजिएगा, बहुत ही परफेक्ट तरीके से बनकर ये तैयार होता है। और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, एकदम फटाफट से बनकर तैयार होता है और खाने में तो पूछिए ही मत, बहुत ही टेस्टी ये बनकर तैयार होता है। तो इस तरह से हमारा कबाब देखिए एकदम अच्छे तरीके से सारे कबाब तल चुके हैं और कहीं से टूटा फूटा नहीं है और एकदम परफेक्ट तरीके से बन गया है। एकदम होटल रेस्टोरेंट जैसा दिख रहा है ना, एकदम टेस्ट भी वैसा ही आएगा, जबकि उससे अच्छा ही टेस्ट आएगा। और अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकालेंगे और फटाफट से हरी धनिया और दही वाली चटनी के साथ सर्व करेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना नहीं भूलिएगा। इस तरह से अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं मिलूँगी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।